नमस्कार मित्रों, EXAMgyan Mantra में आज पुनः आपका स्वागत है। AGTA या अन्य कृषि प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए जो कुछ इम्पॉर्टेंट एग्रीकल्चर क्वेश्चंस हैं उनकी आज हम चर्चा करेंगे। और इसी क्रम में आज एग्रीकल्चर एक्सटेंशन प्रसार शिक्षा के कुछ प्रश्नों को हम हल करेंगे, जिनके क्रम में आज पहला क्वेश्चन ही है आपका, सर्वप्रथम प्रसार शब्द की का जो प्रयोग है वो किस देश में हुआ? तो इसका है इंग्लैंड में कृषि प्रसार शब्द का उपयोग हुआ और इसकी जो सेवाएँ हैं वो स्टार्ट जो है की गई हैं अमेरिका में। और भारत में 1955 से में कृषि प्रसार शब्द का प्रयोग हुआ है और विस्तार शिक्षा जो अपने यहाँ लागू ही है इसका उन्नीस सौ तिरपन माना जाता है। तो इसका है सर्वप्रथम प्रसार शब्द का जो प्रयोग होता है वो इंग्लैंड में है। प्रसार शिक्षा का सिद्धांत, प्रसार शिक्षा किसी भी चीज़ का प्रसार या फैलाव, यानी जो हमारी जानकारी है वो दूसरे को प्रदान करना, और ये है प्रसार। प्रसार शिक्षा का इसमें बता दें कि सिद्धांत क्या है, तो मूल सिद्धांत है इसका, एक तो सिखाओ दूसरों को, तो सिखाएंगे कब? जब खुद सीखेंगे। केवल सीखना है, सिखाना नहीं है किसी को, कोई मतलब का नहीं है। तो इसका है कि सीखो और सिखाओ, मेन सिद्धांत है इसका। यानी और भी है लर्निंग बाय डूइंग, करके सीखना, ये भी प्रसार शिक्षा का एक सिद्धांत है। और इसमें ऑब्जेक्टिव जितने भी दिए हुए हैं उसके आधार पर सीखो और सिखाओ, ये प्रसार शिक्षा का मूल सिद्धांत है। 21वीं सदी में खेती, अब 21वीं के अब तो आगे बढ़ गई है। मेन खेती के दो पहलू रहे पहले के भी। 1947 में जब देश आज़ाद होता है, आज इतना लंबा पहुंच चुका है। देखिए, एक समय था कि जब देश में खाने को अनाज नहीं हुआ करता था, भूखमरी के शिकार हुआ करते थे लोग, और किसी तरह से पेट भर पाए जनता का, इसके लिए लगातार प्रयास जारी था। 1965 में जब लाल बहादुर शास्त्री प्रधानमंत्री बने, नेहरू जी 64 में नहीं रहे, उसके बाद लाल बहादुर शास्त्री देश के प्रधानमंत्री बने और उन्होंने परिस्थितियों को देखा। तो एक तो युद्ध की विभीषिका उस समय 48 में पाकिस्तान से युद्ध हुआ, फिर 62 में जा कर के चाइना से युद्ध हुआ, तो 71 में बाद में भी ये पाकिस्तान से फिर हुआ। तो उस समय युद्ध की विभीषिका थी, देश का नया नया आज़ाद हुआ था, देश का बंटवारा भी हुआ था। ये परिस्थितियां बहुत ही प्रतिकूल थी भारत के लिए उस समय। चाइना के युद्ध में भारत को हार भी मिली थी। तो उस समय ही जब लाल बहादुर शास्त्री जी आए और उन्होंने नारा दिया था, जय जवान जय किसान, फूलपुर इलाहाबाद के पास है जो उनका संसदीय क्षेत्र हुआ करता था, वहाँ से उन्होंने अपना एक भाषण में ही दिया था कि हमारे जो देश के जवान हैं वो तो हमारी रक्षा कर रहे हैं बॉर्डर पर, चूँकि पैंसठ का पाकिस्तान का युद्ध जीत चुका था भारत, लेकिन आज भी भूखमरी है, पेट नहीं भरता है। अमेरिका जैसे देश आंखें दिखाते हैं कि अगर हम अनाज न देंगे तो भूखों मर जाएंगे। और उसी समय उन्होंने नारा दिया था, जय जवान जय किसान। और उन्होंने आह्वान किया था कि वैज्ञानिकों से कि आप इतनी तरह की जो है नई वैरायटियां निकालें जिससे उत्पादन बढ़े, और किसानों से कहा था कि आप दिल जितना अधिकतम कार्य कर सकते हैं करिए, जिससे कि यहाँ के लोगों का पेट भर सके। तो जय जवान जय किसान का नारा भी उन्होंने दिया था। लेकिन फिर उसके बाद संतृप्त हुआ, फिर धीरे धीरे करके अब बढ़ते हुए इक्कीसवीं सदी, बाईसवीं और तेईसवीं, अब तो लगातार बढ़ती चली जा रही। ये इक्कीसवीं सदी में अब कैसा होना चाहिए, तो लगातार क्या हुआ, हरित क्रांति के बाद लगातार इसमें विस्तार हुआ, अच्छी वैरायटी आई, सिंचाई सुविधाओं का विकास हुआ, फर्टिलाइजर्स के उपयोग बढ़े, तो उत्पादन बढ़ा और लगभग हम आत्मनिर्भर हो गए हैं। लेकिन अब आत्मनिर्भर होने के कारण क्या, जितना फर्टिलाइजर्स का उपयोग हुआ, अब खेत क्या है, जो उत्पादन है वो बढ़ना बंद हो गया है, एक सीमा तक आ गया है। अब इसमें क्या होगा, खेत लगातार खराब हो रहे हैं, ऊसर हो रहे हैं, बंजर हो रहे हैं। अब इक्कीसवीं सदी में ये है कि उत्पादन बढ़ने से और इसमें क्या होगा, टिकाऊ, सहकारी, वैज्ञानिक तकनीकी खेती, इनमें से कोई नहीं। सहकारी जो साथ में मिल करके करते हैं, वैज्ञानिक तकनीकी खेती, वैज्ञानिक खेती तो हो ही रही थी, अभी हो रही है लगातार। इक्कीसवीं सदी में आया है टिकाऊ खेती। टिकाऊ खेती माने जो सस्टेनेबल एग्रीकल्चर, यानी जो हमारा उत्पादन है वो गिरावट की ओर ना जाए, एक स्थिर हो जाए। क्यों? क्योंकि खेतों के लगातार खराब होने से अब उन खेतों में वो क्षमता नहीं रही जो उत्पादन पहले होता था। अब उत्पादन लगातार गिर रहा है। कुछ समय तक पहले थोड़ी सी फर्टिलाइजर्स डालने से प्रोडक्शन बढ़ता था, लेकिन आज उतनी फर्टिलाइजर से प्रोडक्शन नहीं बढ़ पा रहा है। तो लगातार खेतों में जो उत्पादन क्षमता है उसकी गिरावट हो रही है, उसमें स्थिरता है, टिकाऊपन आए, ये इक्कीसवीं सदी की खेती का प्रमुख उद्देश्य है। वैसे अब वर्तमान में पहले क्या था, भरण पोषण की खेती थी, और अब क्या हो गया है, कृषि का व्यवसायीकरण हो गया, बाजारीकरण, या कहें कि कृषि कैसी है, बाजारोन्मुख हो गई है।
अब लोगों का केवल दाल रोटी खाओ प्रभु के गुण गाओ वाला समय नहीं रहा। अब तो इससे चूँकि लोगों की ज़रूरत बढ़ी है, मोबाइल भी चाहिए, मोटरसाइकिल भी, वैभव ये सभी कुछ चाहिए, तो अब उसका व्यवसायीकरण हो रहा है खेती का, तो टिकाऊ होनी चाहिए। और इक्कीसवीं सदी में खेती और क्या हो रही है, बाजार उन्मुख हो रही है, माने व्यवसायीकरण इसका हो रहा है, तो इसका होगा टिकाऊ खेती। कृषि प्रसार कार्यक्रम सर्वप्रथम किस देश में शुरू हुआ? तो शब्द तो प्रयोग हुआ था इसका इंग्लैंड में, लेकिन शुरुआती दौर पर जो कार्य हुआ प्रसार शिक्षा का वो अमेरिका से स्टार्ट हुआ और फिर उसके बाद क्रमशः भारत में भी आया। Etawah pilot project, Etawah pilot project एक प्रमुख था और ये 1948 में इसको स्टार्ट किया गया। और ये कहाँ नाम है, इटावा, इटावा डिस्ट्रिक्ट में है। तो इटावा डिस्ट्रिक्ट में एक पड़ता है महेवा, और वहाँ पर इन्होंने अल्बर्ट मेयर है, उन्होंने इसको स्टार्ट किया था। और ये योजना अपने एग्रीकल्चर एक्सटेंशन में बहुत महत्वपूर्ण रही। इसी से प्रेरित होकर के जब इसकी सफलता आई, इसी में गांव में जा कर के टीम बनाई गई, विलेज एक्सटेंशन सर्विस इसी में आया। और जब इसकी सफलता को देखा, या यूँ कहिए कि ये जो अपने कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम सीडीपी या सामुदायिक विकास योजना जो 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन में शुरू हुई, उसका ये प्रथम चरण, इसी से प्रेरित होकर के कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम इसकी स्टार्टिंग हुई थी। और ये कहीं ना कहीं तो अल्बर्ट मेयर 1948 में इन्होंने शुरू किया था। ये बहुत महत्वपूर्ण थी, इसलिए ये हमेशा क्वेश्चन हमेशा एग्जाम में आते हैं, इसको ध्यान रखने की ज़रूरत है। चिपको आंदोलन क्या होता है? चिपको आंदोलन जो शुरू किया गया था ये सर्वप्रथम उत्तराखंड में क्या था, जैसे ही आया और वनों का दोहन शुरू हुआ। इसमें सुंदरलाल बहुगुणा बहुत इम्पॉर्टेंट रोल रहा उनका। तो इसमें क्या था कि जंगल के जब वृक्ष काटते थे तो वहाँ की इसमें महिलाएं प्रमुख रूप से आगे आईं और सुंदरलाल बहुगुणा इसके नेतृत्व भी कर रहे थे। इसके अंतर्गत ये कार्यक्रम हुआ कि जो महिलाएं हैं वहाँ की, जिस वृक्ष में लोग काटने जाते थे वहाँ की महिलाएं उन वृक्षों से चिपक जाती थीं और कहती थीं कि इन वृक्षों के काटने से पहले आपको हमें काटना पड़ेगा। इसलिए बहुत इम्पॉर्टेंट था कि ये वृक्षों की रक्षा के लिए ये कार्यक्रम शुरू हुआ था। क्योंकि महिलाएं उन वृक्षों से जाकर के चिपक जाती थी, इसलिए इसका नाम दे दिया गया चिपको आंदोलन। तो इसका क्या है, वृक्षों की रक्षा से संबंधित है। और दक्षिण भारत में भी एक योजना आया था एपिको आंदोलन।
वो सेम इसी की तर्ज पर था। ये अपने उत्तराखंड में था चिपको, और दक्षिण भारत में जो स्टार्ट हुआ एपिको आंदोलन, ये वृक्षों की रक्षा से संबंधित था। चिपको इसलिए कह देते हैं क्योंकि इससे पेड़ों से जाकर के वहाँ की महिलाएं या जो इसका नेतृत्व कर रहे थे वो लोग चिपक जाते थे और उनका कहना था कि इन वृक्षों के काटने से पहले आपको हमें काटना पड़ेगा। तो ये एक बहुत ही अद्भुत योजना थी जिसमें कि लोगों को हार माननी पड़ी और पर्यावरण की रक्षा, वृक्षों की रक्षा के लिए इस पर बहुत अच्छा कार्य हुआ, लोगों का बहुत जन समर्थन मिला जिससे कि वहाँ पर वृक्षों की रक्षा हो पाई। कृषि क्षेत्र में अब तक एकमात्र नोबल, देखिए एकमात्र नोबल जो मिला है वो एनी बोरलाग, नॉर्मन अर्नेस्ट बोरलाग, ये लगभग सभी जानते हैं। और जो कृषि के उत्पादन में प्रमुख क्रांति आई, जो नोरिंटेन जीन था, इन्होंने इसकी खोज की थी और इन्होंने जा कर के फिर इसका प्रचार प्रसार हुआ। तो ये विश्व में हरित क्रांति के जनक माने जाते हैं नॉर्मन अर्नेस्ट बोरलाग। इनको पहला नोबल पुरस्कार मिला। अब नोबल पुरस्कार ये कृषि के क्षेत्र पर काम कर रहे थे। कृषि के क्षेत्र में आज भी नोबल पुरस्कार नहीं दिया जाता, तो नोबल पुरस्कार इनको कैसे मिल गया? क्योंकि काम था इनका कृषि के क्षेत्र में, लेकिन कृषि में नोबल पुरस्कार मिलता नहीं है, फिर भी इनको नोबल पुरस्कार मिला। तो नोबल पुरस्कार जो इनको मिला, पहले तो इसी का क्वेश्चन का है, नॉर्मन बोरलाग या नॉर्मन अर्नेस्ट बोरलाग इनको मिला, और इनको मिला शांति के क्षेत्र में। किसके क्षेत्र में? शांति के क्षेत्र में। शांति के क्षेत्र में क्यों दिया गया? क्योंकि जब जितनी गरीबी होती है, जितनी भूखमरी होती है, वहाँ पर लोग ज़्यादा क्या कहते हैं, एग्रेसिव होते हैं। वहाँ पर थोड़े, जैसे पाकिस्तान में इस समय अब आप देखिए कि इतना मारा मारी है महंगाई की वजह से, अनाज अगर बंटने को आया तो लूटने से लगते हैं। तो ये एक अपने देश में ही नहीं बल्कि पूरे विश्व की समस्या थी। तो सबसे पहले इन्होंने विश्व पर कार्य किया जिससे उत्पादन बढ़ा, उत्पादन बढ़ने से लोगों तक पहुंचा, उनका भूख शांत हुई, उनके जीवन स्तर में सुधार आया, शांति आई। इसलिए इनको जो पुरस्कार दिया गया था वो शांति के क्षेत्र में दिया गया था। और एग्रीकल्चर सेक्टर से जुड़े हुए एकमात्र व्यक्ति हैं जिनको नोबेल पुरस्कार मिला है और वो नॉर्मन अर्नेस्ट बोरलाग हैं। और इन्हें father of green revolution in the world के नाम से भी जानते हैं कि जो वैश्विक हरित क्रांति है उसके क्षेत्र पे उन्होंने बहुत अच्छा कार्य किया।
भारत में हरित क्रांति के जनक रहे। अब हरित क्रांति के जनक, ग्रीन रिवॉल्यूशन के जो फादर, तो अभी क्या बताया, नॉर्मन अर्नेस्ट बोरलाग थे, लेकिन वो वैश्विक स्तर पर थे। भारत में कार्य किया और चूंकि ये जो नॉर्मन अर्नेस्ट बोरलाग हैं, इन्होंने प्रयास किया था, उन प्रयासों का परिणाम वो भारत तक भी पहुंचा। एम एस स्वामीनाथन ये बाहर से ला करके बीज लाए, उन पर रिसर्च भी हुआ, उनका जो है मल्टीप्लिकेशन भी किया गया और बीजों की मात्रा बढ़ा करके पूरे देश में वितरण किया गया और भारत का उत्पादन बढ़ा। इसके लिए भारत में जो ग्रीन रिवॉल्यूशन के फादर माना जाता है या हरित क्रांति के जनक भारत में, भारत में तो आपके एम एस स्वामीनाथन हैं, लेकिन विश्व में आपके कौन हैं? नॉर्मन अर्नेस्ट बोरलाग। इन दोनों को हमेशा याद रखना, क्वेश्चन पढ़ते समय ध्यान रखना, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि एम एस स्वामीनाथन क्या है, ये Indian father of green revolution है, और नॉर्मन अर्नेस्ट बोरलाग कहाँ है, ये वर्ल्ड में है। ऑपरेशन फ्लड, फ्लड तो बाढ़, तो लेकिन ऑपरेशन फ्लड यहाँ पर नाम लिया गया। इसके लिए जो कुरियन साहब हैं उनका बहुत इम्पॉर्टेंट रोल रहा और 1970 में शुरू किया। तो ऑपरेशन फ्लड किससे है? ये दुग्ध क्रांति से। इसी में पशुपालन को बढ़ाया गया, जिससे अपने भारत में दुग्ध उत्पादन बहुत ज़्यादा तेज़ी के साथ बढ़ा और आज वर्तमान में विश्व में भारत दुग्ध उत्पादन में नंबर फर्स्ट पोजीशन पे है और उसके लिए इनको बहुत बड़ा श्रेय जाता है। तो ऑपरेशन फ्लड किससे है? ये जुड़ा हुआ है आपका किससे? दुग्ध क्रांति से। और दुग्ध क्रांति इसको क्या कहते हैं? व्हाइट रिवॉल्यूशन, कभी इसको कहते हैं श्वेत क्रांति के नाम से भी है। और ये ऑपरेशन फ्लड जो कार्यक्रम है ये दुग्ध उत्पादन से जुड़ा था। अभी ग्रीन रिवॉल्यूशन, ग्रीन रिवॉल्यूशन हरित क्रांति फसल उत्पादन से है या अनाज उत्पादन से है, सफ़ेद क्रांति दुग्ध उत्पादन से है, लाल क्रांति टमाटर से है और मीट उत्पादन से है, पीली क्रांति, गुलाबी क्रांति, नीली क्रांति, बहुत सारी क्रांति, इंद्रधनुषी क्रांति आई हैं। कभी उनकी भी चर्चा करेंगे कि कौन सी जो है रिवॉल्यूशन किससे रिलेटेड है। तो ये दुग्ध क्रांति से है और ऑपरेशन फ्लड इससे रिलेटेड है। ऑपरेशन फ्लड का कौन सा चरण आया? अब ये ऑपरेशन फ्लड स्टार्ट तो हो गया था, कब हो गया था? ये 1970 में स्टार्ट हो गया था। अब 1970 में शुरू हुआ, इसका क्या था? ये फर्स्ट फेज था। और फर्स्ट फेज के बाद फिर क्या आया? ये 70 से लगा करके ये लगभग 80 तक चला, ये फर्स्ट फेज में चला। और इसके बाद फिर 80 से 85 तक, 1980 से लगा करके का 1985 तक, और ये क्या था? ये फर्स्ट फेज था और ये सेकंड फेज था। और फिर 85 के बाद फिर चला था थर्ड फेज। तो ऑपरेशन फ्लड का कौन सा चरण अब तक पूरा हो चुका है? तो इसके तीन चरण लगाए गए थे और तीनों चरण अब तक पूरे हो चुके हैं। और मिल्क प्रोडक्शन में भारत नंबर वन हो चुका है। तो ये ऑपरेशन फ्लड कितने चरणों में हुआ? तीन चरणों में हुआ और तीनों चरण अब तक ये पूरे हो चुके हैं। देश का पहला कृषि विश्वविद्यालय, तो देश का पहला जो एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है वो स्टेट एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में अगर आते हैं तो कौन था? पंडित गोविंद बल्लभ पंत कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय पंतनगर नैनीताल में था और इस समय अब वो उधमपुर, उधम सिंह नगर है उस पर हो गया है। तो उत्तर प्रदेश कृषि विश्वविद्यालय पंतनगर ये खोला गया 1960 में। और ये चूँकि उत्तर प्रदेश, जब उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश एक हुआ करता था तब ये उत्तर प्रदेश के ही अंतर्गत आता था। वर्तमान में ये उत्तराखंड स्टेट पर है और अपने उत्तर प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री पंडित गोविंद बल्लभ पंत, उन्हीं के नाम पर वर्तमान में ये विश्वविद्यालय है। और उस विश्वविद्यालय का नाम क्या है? पंडित गोविंद बल्लभ पंत कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय। कहाँ? पंतनगर नैनीताल पहले लिखते थे, लेकिन अब क्या लिखने लगे हैं? अब नैनी ऊधम सिंह नगर में ये डिस्ट्रिक्ट में हो गया है। और ये आ, कब खुला था? ये खुला था 1960 में। तो ये पहला कृषि विश्वविद्यालय था या स्टेट एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी थी इंडिया के अंतर्गत। प्रसार शिक्षा का कौन सा तरीका अधिक प्रभावी प्रभावशाली है? इसका सिद्धांत ही सीखो और सिखाओ। अभी इसको कहाँ करेंगे? अखबार में केवल दे दें। अखबार में तो जो कृषि प्रसार कार्यक्रम है ये हमारा किसानों के लिए, किसान कहाँ लगभग गांव में रहते हैं और आज भी उनका शिक्षा का स्तर इतना बेहतर नहीं है, या कितने सारे लोग अखबार को पढ़ेंगे। वर्तमान में आया भाषण, भाषण गांव में देंगे, भाषण कितने लोग सुनते हैं? भीड़ जुटानी पड़ती है नेताओं को अपने चुनाव के समय। रेडियो, रेडियो एक समय तो बहुत बड़ा जनसंचार का माध्यम था, लेकिन वर्तमान में आ, कहीं ना कहीं अब इसकी लोकप्रियता में और लगभग गायब हो गए हैं। अब तो मोबाइल आ गया, मोबाइल सबसे टॉप पर चल रहा है। तो रेडियो उस समय था, लेकिन गरीबी इतनी थी कि रेडियो बहुत सारे लोगों के पास होता नहीं था।
लेकिन खेत पर प्रदर्शन एक ये भी साधन, लेकिन जो करके दिखाते हैं उसका क्या है? सीखो और सिखाओ, लर्निंग बाय डूइंग, करके सीखो। तो इसमें क्या है, जब खेत पर प्रदर्शन करने जाते हैं, खेत पर उस चीज़ को दिखाते हैं, जो योजना आई है हम बताते हैं ये प्रभावशाली है, लेकिन केवल बातों से नहीं। लेकिन जब खेत पर वही करके दिखाते हैं तो जितने सारे लोग देखते हैं वो उससे प्रेरित होते हैं, उनका अनुसरण करते हैं और अपने खेतों में। तो ये सबसे बेहतर तरीका है कि हम करके बताएं ना। और कृषि प्रसार कार्यक्रम किससे, चूँकि खेती से रिलेटेड है तो हम उसको खेत पर ही दिखाएं कि ये योजना इस तरह से काम करेंगे या इस तरह से खेती करेंगे या इन यंत्रों का प्रयोग ऐसे करेंगे, हर एक चीज़ का है। तो इसका हो जाएगा खेत पर प्रदर्शन। वर्तमान में आईसीएआर के जो डीजी हैं, डायरेक्टर जनरल, अभी इसके पहले त्रिलोचन महापात्रा हुआ करते थे, लेकिन वर्तमान में हिमांशु पाठक। इसमें ज़्यादा और समझने वाली कोई चीज़ नहीं है जो वर्तमान में चेंज हुए। तो वर्तमान में आपके Indian Council of Agriculture Research, इसके जो महानिदेशक हैं, महानिदेशक हैं हिमांशु पाठक। एम एस स्वामीनाथन की चर्चा, त्रिलोचन महापात्रा इसके पहले हुए रंधावा। ये कृषि के क्षेत्र पर ये सभी जितने नाम हैं ये मील के पत्थर की तरह इन्होंने बहुत अच्छा वर्क किया है और ये वर्तमान में हिमांशु पाठक ही हैं। एकीकृत ग्राम विकास कार्यक्रम के अंतर्गत विकास की मूल इकाई है, तो आईआरडीपी के अंतर्गत जो परिवार परिवार है वो विकास की मूल है, क्योंकि इसमें क्या हुआ, जो एक फैमिली को है इसी को यूनिट माना गया, पूरे गांव को नहीं, सामुदायिक विकास केंद्र नहीं, जनपद नहीं या व्यक्ति नहीं। इसमें आईआरडीपी का एक उद्देश्य था कि पूरे परिवार का समग्र विकास हो। तो आईआरडीपी की जो मूल इकाई है वो मूल इकाई है परिवार, और इन्हीं के विकास की बात की गई है। उत्तर प्रदेश का पहला कृषि विज्ञान केंद्र, तो पहला कृषि विज्ञान केंद्र ही अगर देखा जाए तो सबसे पहले कहाँ खुला, वो आपका खुला 1974 में, और वो कहाँ खुला, पांडिचेरी में। कभी-कभी आ जाता है, क्योंकि ये जितने भी आपके केवी के हैं कृषि विज्ञान केंद्र, ये स्टेट एग्रीकल्चर यूनिट भी, यूनिवर्सिटी भी इसको संचालित करती है, सेंट्रल एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी भी है, आईसीएआर के थ्रू भी हैं, तो कई माध्यम से केवी के चल रहे थे।
तो पहला केवीके खुला पांडिचेरी में जो 1974 में खुला, और ये था टीएनयू। कभी आ जाता है किसी यूनिवर्सिटी के तहत था, तो टीएनयू तमिलनाडु एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के तहत ये पांडिचेरी में खोला गया था। तो उत्तर, लेकिन अब उत्तर प्रदेश में, तो उत्तर प्रदेश में जो पहला खुला था वो सुल्तानपुर में खुला था। अगर विश्व का पूछते हैं, वर्ल्ड, भारत का पूछते हैं, तो भारत का पहला कृषि विज्ञान केंद्र कहाँ खुला? पांडिचेरी में 1974 में। और ये उत्तर प्रदेश में जो खुला ये सबसे पहले कहाँ खुला? सुल्तानपुर में। और ये कब खुला? ये आपका खुला 1976 में, दो वर्ष बाद। और लगभग अब 731 के आसपास इस भारत में कृषि विज्ञान केंद्र कर कार्यरत हैं। लगभग हर डिस्ट्रिक्ट में तो एक कृषि विज्ञान है ही, लेकिन कई सारे ऐसे जो बड़े डिस्ट्रिक्ट हैं वहाँ पर दो दो भी कृषि विज्ञान केंद्र हैं। गोलमेज चर्चा क्या कहलाती है? गोल मेज नाम ही है, गोल और मेज। सामान्यतया जब कभी कोई मंच होता है, भाषण होता है, तो उसमें क्या है, स्टेज बनाया जाता है और कुछ लोग स्टेज में बैठते हैं और कुछ लोग उसके नीचे बैठते हैं। यानी जो स्टेज पर बैठे हुए हैं वो उस सभा के सबसे महत्वपूर्ण व्यक्ति होते हैं। लेकिन गोल मेज चर्चा का कार्यक्रम ऐसा है कि एक ये मेज होती है, इसके चारों तरफ कुर्सी बैठी पड़ी होती है। लगभग इसमें सात लोग के आसपास होते हैं सामान्यतया। तो गोल में चर्चा का उद्देश्य ये होता है कि ये ये एक तो उत्तर आप जान लीजिए, लगभग इसको कहते हैं पैनल, गोल मेज चर्चा पैनल। अब इस गोल मेज के चारों तरफ लोग बैठे होते हैं, इसमें कोई ये नहीं रहता है कि ये कोई विशिष्ट व्यक्ति है। जितने भी लोग बैठे हुए हैं इस गोल मेज में क्या होता है, परिचर्चा होती है, विचारों का आदान प्रदान होता है, हर व्यक्ति की बात सुनी जाती है। तो गोल मेज चर्चा इसको पैनल कहा जाता है और इसमें सभी लगभग समकक्ष होते हैं और परिचर्चा के दौरान एक दूसरे के विचारों को अंगीकार भी करते हैं, अपने अनुभवों को शेयर करते हैं। तो ये गोल मेज चर्चा पैनल कहलाती है। अभी गोलमेज सम्मेलन अपने ऐतिहासिक दृष्टिकोण से भी प्रमुख था, जो तीन चरणों में हुआ, जिसमें से कि गांधी जी को भी बुलाया गया था, लेकिन भीमराव अंबेडकर थे जो तीनों में गए। खैर वो ऐतिहासिक हो जाएगा, इतिहास की चर्चा नहीं करना। गोल मेज चर्चा क्या होती है? यही गोल मेज चर्चा माने उसी को पैनल कहते हैं। एक गोल मेज होती है जिसमें चारों तरफ लोग बैठ करके विचारों का आदान प्रदान करते हैं।
श्री निकेतन ये रविन्द्रनाथ टैगोर ने इसको शुरू किया था और चूँकि श्री निकेतन है, बाद में यूनिवर्सिटी में परिवर्तित हुए, वहाँ पर प्रसार शिक्षा से बहुत सारे कृषि संबंधित ज्ञान की बात हुई और इसको रविन्द्रनाथ टैगोर ने स्थापित किया था। भारत में लगभग कितने प्रतिशत व्यक्ति, तो कितने प्रतिशत व्यक्ति ये लगातार घट बढ़ रहा है, लेकिन फिलहाल जो वर्तमान में है अब ये 64% का हिसाब से इसका होगा। लेकिन अब क्या हुआ, अब ये लगातार घट रहा है, वर्तमान में लगभग 54% के आसपास है लेटेस्ट। ये पुराना क्वेश्चन है, फीड हुआ। देखिए, कृषि किसी भी देश में कुल राष्ट्रीय आय में जितने ज़्यादा लोग खेती पर लगे हुए हैं या जितने प्रतिशत जीडीपी है, वो देश उतना गरीब रहता है। हमारे यहाँ क्या है, अब कृषि के अलावा, कृषि में क्या है, अदृश्य बेरोजगारी है, खेती वही है, लोग बढ़ते जा रहे हैं, सब उसी में कार्य कर रहे हैं, जबकि इतने सारे साधनों का प्रयोग हो गया, ट्रैक्टर का। अब देखिए बैलों से तो खेती करना लगभग गायब हो गया, फिर भी ज़्यादा लोग उसी में घुसे हैं। तो अब क्या है, लोग शहरों, शहरीकरण है, शहरों की ओर भागने लगे हैं, कार्य करने लगे हैं। तो अब लगातार कृषि से जो डायरेक्ट रोजगार है उसकी संख्या अब लगातार कम भी होती जा रही है और कुल राष्ट्रीय आय में भी कृषि का योगदान घट रहा है लगातार। एक समय था कि देश की स्वतंत्रता के समय लगभग 51% टोटल जीडीपी का एग्रीकल्चर से था, आज लगभग वो 16-17% आ चुका है। तो पहले क्या था, फर्स्ट में एग्रीकल्चर था, सेकंड में इंडस्ट्री था और थर्ड में क्या था, सर्विस सेक्टर, सेवा क्षेत्र। वर्तमान में क्या हो गया, सर्विस सेक्टर जो थर्ड में था उस समय वो अब टॉप पर पहुंच चुका है, इंडस्ट्रियल सेकंड पर ही है और एग्रीकल्चर थर्ड में आ गया है। सर्वाधिक सिंचित क्षेत्र वाला राज्य है, तो सर्वाधिक सिंचित वाला राज्य चूंकि उत्तर प्रदेश एक ऐसा राज्य, हरियाणा है, लगभग हरियाणा है, पंजाब है, तो यहाँ का तो काफ़ी एरिया सिंचित है लगभग। अगर परसेंटेज में देखा जाए तो मध्य प्रदेश और हरियाणा बहुत आगे हैं, लेकिन टोटल में अगर देखा जाएगा सर्वाधिक सिंचित, तो सर्वाधिक सिंचित तो फिर उत्तर प्रदेश में है। अगर परसेंटेज में पूछे तो फिर स्टेट चेंज हो जाएगा, लेकिन टोटल अगर है तो टोटल में उत्तर प्रदेश है। अब तो मध्य प्रदेश वैसे भी क्षेत्रफल के एरिया के हिसाब से सबसे बड़ा प्रदेश था। छत्तीसगढ़ बना तो अब राजस्थान फर्स्ट में आ गया है। राजस्थान में तो आप जानते हैं वैसे भी एरिड कंडीशन है, सूखा क्षेत्र है, रेगिस्तान भी है, तो उत्तर प्रदेश ही इसका होगा।
कृषि विज्ञान केंद्र का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो कृषि विज्ञान केंद्र का जो मुख्य उद्देश्य है, देखिए कृषि विज्ञान में जो मुख्य कार्य है इसमें टीचिंग, रिसर्च एंड एक्सटेंशन, ये तीनों वर्क हैं इसके। और जो भी नवीनतम ज्ञान है उस ज्ञान को किसानों तक, जनता तक, प्रसार कार्यकर्ताओं तक पहुंचाना ही नहीं है, बल्कि उनको ट्रेनिंग देना, प्रशिक्षण करना भी। तो इस आधार पर अगर देखा जाए, कृषि की समुन्नत माने जो सबसे लेटेस्ट टेक्निक होती हैं, विधियों का किसानों एवं प्रसार कार्यकर्ताओं को प्रशिक्षण देना। प्रसार कार्यकर्ताओं कर, कर जो है आपके जो एक्सटेंशन करने वाले व्यक्ति इसके सीधा प्रसार कार्यकर्ता हैं, उनको भी ट्रेनिंग देना है और किसानों को भी देना है। लेकिन सभी किसानों तक के भी के पहुंच जाएगा संभव नहीं है, इसलिए जो प्रसार कार्यकर्ता हैं उनको भी ट्रेनिंग देना है और वो प्रसार कार्यकर्ता सभी किसानों को ट्रेनिंग देंगे और वो किसानों को भी के वी के डायरेक्ट ट्रेनिंग देता है। तो किसानों को कहाँ प्रसार कर, कर प्रसार कार्यकर्ता भी ट्रेनिंग देते हैं और साथ में के वी के भी देता है। तो के वी के जितनी भी लेटेस्ट टेक्निक्स हैं उनको प्रसार कार्यकर्ता को भी और किसानों को भी, दोनों को ये प्रशिक्षण देता है। और प्रत्येक गांव ब्लॉक के तो प्रयोगशाला का विकास करना तो ये तो नहीं है, इसका यही है कि जो भी लेटेस्ट टेक्निक है उनको कार्य प्रसार कार्यकर्ता और ग्रामीण अंगीकरण, ग्रामीण को अंगीकरण गोद लेना, ये कार्यक्रम तो अब तो बहुत सारों में आया है, लीड बैंक आई है, कभी बैंक पर भी एक लेक्चर लेंगे हम। तो फिलहाल ये जो स्टेट बैंक है ना, स्टेट बैंक ने ये ग्रामीण अंगीकरण था, किसी गांव को गोद लेकर के और उस गांव में सुविधाओं को देना जिससे उस गांव का विकास हो सके। तो ये भी एक जो हमारा स्टेट बैंक है इसने इसकी शुरुआत की थी। ट्रेनिंग एंड विजिट, तो ट्रेनिंग एंड विजिट पहले तो वैश्विक स्तर पर आया, बहत्तर से फिर भारत में चौहत्तर में शुरुआत हुआ। तो अनुसंधान समस्या कृषि में हुए नवीनतम परिवर्तनों को अपने किसानों की सहायता करना, प्रशासन में समन्वय लाना, कृषि प्रसार कार्यकर्ताओं के तकनीकी ज्ञान कुशलताओं का अध्ययन कर अध्ययन करना नहीं है, इनको बढ़ाना। तो क्या हुआ, इसको जो भी हमारी अभी पहले भी चर्चा हुई थी, सभी का उद्देश्य एक ही है कि जो किसानों को अधिकतम जो लेटेस्ट टेक्निक है वो देना और प्रसारकर्ताओं को देना, और ये इसी में अपना हुआ कृषि में हुए नवीनतम परिवर्तनों से इनकी सहायता करना, ये सेकंड पोजीशन हो गया।
विस्तार शिक्षा का विषय निम्नलिखित श्रेणियों में आता है। तो शुद्ध विज्ञान, शुद्ध विज्ञान तो है नहीं। अनुप्रयुक्त जीव विज्ञान, जीव विज्ञान भी नहीं है ये, कला भी केवल नहीं है, ये है अनुप्रयुक्त व्यवहारिक विज्ञान। जो एक्सटेंशन है ना, ये व्यवहारिक माने जो डायरेक्ट लाभ मिलता है, सामंजस्य, लेटेस्ट टेक्निक को बताना, तो ये क्या हो गया, अनुप्रयुक्त व्यवहारिक विज्ञान, जो व्यवहारिकता में आ रहा है वो विज्ञान है एक्सटेंशन का। प्रौद्योगिकी का गांव में प्रसार करने के लिए तमाशा करना, कठपुतली, तो कठपुतली तमाशा में क्या होता है आप जानते हैं। कठपुतली में कठपुतली का डांस होता है, और अगर वैसे कभी आता है तो कठपुतली में दो चीज़ें होती हैं। एक तो कठपुतली के माध्यम से जो हाव भाव प्रदर्शित किए जाते हैं ये, और क्या होता है उसके बैकग्राउंड में क्या है, साउंड चलता रहता है, उसमें एक गाना चलता रहता है, तो उससे आवाज़ निकलती है और उसी का जो एक्शन है वो कठपुतली करती है। तो ये दो चीज़ है। नंबर एक तो क्या हुआ, दृश्य भी हो गया क्योंकि दिखाई देता है, और श्रव्य सुनाई इसलिए देता है कि वो पीछे आवाज़ आती है, तो दृश्य श्रव्य सामग्री हो गई है कठपुतली का। और यहाँ पर क्या कहता है, जनसंचार का, तो जनसंचार का माध्यम है ये। लेकिन फिर दूसरा सामूहिक संचार का माध्यम है, सामूहिक जिसमें समूह में आते हो, तो इसमें कठपुतली एक दो लोगों को तो दिखाया नहीं जाता, जहाँ जाते हैं बहुत सारे लोग इकट्ठा होते हैं, तो ये क्या हुआ, ये सामूहिक संचार माध्यम का है। और ये हमारा कठपुतली ग्रामीण एरिया में बहुत प्रचलन में है। वर्तमान में तो अब जितने भी जनसंचार के साधन, जिसमें से कि मोबाइल प्रमुख अब हो गया है, हर व्यक्ति के हाथ तक सब कुछ पहुंच चुका है, तो अब कठपुतली वगैरह का उतना, लेकिन फिर भी ग्रामीण एरिया में आज भी जो मोबाइल चलाना नहीं जानते हैं उन सब लोगों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तो आज ये क्लास यहीं पर अभी समाप्त करते हैं और नेक्स्ट क्लास में हम आप फिर मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।